बिहार में बहार है वो भी भ्रष्टाचार में डूबे अधिकारियों के लिए और वजह नीतीश कुमार की सरकार है। अब बहार कैसी है वो आपको आजकल सरकारी अधिकारियों के ठिकानों से मिल रहे नोटों की गड्डी में नजर आती ही होगी। ऐसा हम इसीलिए कह रहे हैं क्योंकि बिहार में होने वाले भ्रष्टाचार ने इतना रौद्र रूप धारण कर लिया है कि नीतीश जी की पुलिसिया फौज भी उसमें शामिल हो चुकी है। और भ्रष्टाचार ऐसा कि सिर्फ कभी सत्रह साल की बिहार पुलिस की नौकरी में डीएसपी करोड़पति बन जाते हैं तो कभी कोई सरकारी अधिकारी नोटों की गड्डी के साथ खेलते हुए नजर आते हैं। ऐसे में अब बिहार के असिस्टेंट जेल IG अफसर रूपक कुमार की भ्रष्टाचारी की सच्चाई सामने आई है, जहां आय से अधिक की संपत्ति के मामले में SVU टीम ने रूपक के सभी ठिकानों पर धावा बोला है और करोड़ों की संपत्ति के साथ कई शहरों में फ्लैट्स खरीदे जाने की जानकारी भी सामने आई है। तो क्या कुछ इस भ्रष्ट अधिकारी के पास से जब्त किया गया है ये हम आपको बताएंगे, लेकिन उसके पहले नमस्कार, आप देख रहे हैं Janta Junction और मैं आपके साथ वंदना, कैमरा पर्सन ओम प्रकाश के साथ। बिहार में भ्रष्ट अधिकारियों की कमी नहीं है और इसी कड़ी में अब एक और अधिकारी का नाम जुड़ चुका है जिसने करोड़ों रुपए कमाकर सालों से ऐश कर रहा था, जिसका खुलासा अब जाकर विशेष निगरानी इकाई टीम ने किया है। बता दें SVU की टीम ने बिहार के सहायक जेल IG रूपक कुमार के घर और कार्यालय पर छापा मारा और वहां से करोड़ों रुपए बरामद किया है। इतना ही नहीं बल्कि बिहार, झारखंड, बंगाल भी और भी कई राज्यों में इसने फ्लैट्स खरीद रखा था और उसका भी राज अब सामने आया है। अवैध संपत्ति में रूपक कुमार के आशियाना नगर फेज टू पर बने घर और सचिवालय के पास कार्यालय से एक साथ SVU की टीम ने दोनों पर छापा मारा और अधिकारी के कार्यालय से करीब छह लाख से अधिक कैश और घर से 50 लाख रुपए से अधिक का सोना बरामद किया गया है। इतना ही नहीं बल्कि रूपक कुमार ने चार राज्यों में भी अपनी संपत्ति बनाकर रखी थी। छापेमारी में जो जानकारी सामने आई है उसके अनुसार जेल IG ने झारखंड के देवघर में अपने नाम से जमीन का एक बड़ा प्लॉट खरीदा था। इसके अलावा जमशेदपुर के डिमना में पौश इलाके में आलिशान तीन बीएचके का एक फ्लैट खरीदा है। यही नहीं बल्कि जमीन का प्लॉट भी जमशेदपुर में उन्होंने खरीदा है। झारखंड की राजधानी रांची में उसके फ्लैट के अलावा जमीन के कागजात भी मिले हैं। पश्चिम बंगाल के सिलीगुड़ी में जमीन और फ्लैट के कागजात विशेष निगरानी की टीम ने जब्त किया है। तो वो वहीं नोएडा में भी रूपक कुमार बिहटा में जमीन का प्लॉट है। उसके साथ ही राजधानी में शहरी इलाके में लोधीपुर में भी इनके नाम का एक फ्लैट सामने आया है। बैंगलोर में भी इन्होंने जमीन खरीदने का एग्रीमेंट किया हुआ है। कुल मिलाकर यूं समझिए कि इस अवैध संपत्ति इसे बनाने का शौक था जिसका भंडाफोड़ किया है SVU की टीम ने। इसके अलावा बैंक के पासबुक सहित और भी कई महत्वपूर्ण कागजात भी बरामद किए गए हैं। और भ्रष्टाचारी यही नहीं थमती, बल्कि सहायक IG रूपक कुमार का आशियाना नगर आवास और उसकी सुंदरता को देखकर भी अधिकारी हैरान रह गए। मकान के दीवारों की सजावट पर लाखों रुपए खर्च किए गए हैं, महंगी पेंटिंग लगाई गई है और अगर बात मकान की कीमत की करें तो करीब दो से तीन करोड़ की बताई जा रही है। ऐसे में बड़े लंबे समय से इस IG पर एसवीयू की टीम की नजर थी, लेकिन कोर्ट के वारंट मिलने पर बीते दिनों इसके मकान और कार्यालयों पर छापा मारा गया है। रूपक कुमार बिहार कारा सेवा के अधिकारी हैं, जो कि इस भ्रष्टाचारी के लिस्ट में अब शामिल हो चुके हैं। सहायक जेल IG बनने के पहले तक उन्होंने कई अहम पदों पर काम भी किया है और जेल अधीक्षक के पदों पर काम करते हुए इन्होंने जेल अधीक्षक के रूप में बेऊर, भागलपुर, मोतिहारी में भी तैनात रहे हैं और उसी तैनाती का नतीजा आज निकलकर बाहर आ रहा है, जिसे देख SVU की टीम भी हैरान हो चुकी है। ऐसे में करोड़ों की अवैध संपत्ति पर ऐश करने वाले नीतीश कुमार के सरकारी अधिकारी का खुलासा हुआ है और वो आगे भी इस पर कार्रवाई की जा रही है। ऐसे में आगे जो भी नए अपडेट्स आएंगे, आगे जो भी छापेमारी करके और भी जो भी कैश या फिर जो भी जानकारी आएगी वो भी हम आप तक जरूर पहुंचाएंगे। ऐसे में इन भ्रष्ट अधिकारियों को लेकर आपकी क्या कुछ राय है, आप हमारे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं और साथ ही हमारे वीडियो को शेयर कर सकते हैं ताकि लोगों को पता चले कि किस तरीके से बिहार में बाहर आई है नीतीश कुमार की सरकार में और कैसे भ्रष्ट अधिकारी अपने भ्रष्टाचारी में कुछ इस तरीके से डूब चुके हैं, जिसका खुलासा अब धीरे-धीरे निकल कर सामने आ रहा है। ऐसे में हमारे वीडियो को शेयर करें, अपनी राय हमारे कमेंट बॉक्स में बताएं और साथ ही अन्य खबरों के लिए देखते रहे Janta Junction. धन्यवाद।